हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। साथियों, आज हम चर्चा करेंगे राशि परिवर्तन को लेकर के, क्योंकि सूर्य देव अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। तो आज सूर्य देव का जो राशि परिवर्तन होने जा रहा है, उसके उपरांत, उस राशि परिवर्तन करने के सूर्यदेव के उपरांत जो बारह लगन राशि पर प्रभाव पड़ेगा या जिस प्रकार के रिजल्ट्स अलग अलग बारह लगन राशि के जातकों को देखने में आने की संभावना है, उसकी विषय में जानकारी आपको देंगे और ये बताएंगे कि देखिए, जितने भी ये ग्रह हैं, हमेशा हम बोलते हैं इस बात को कि ये रुकते नहीं हैं, ये स्थिर नहीं है, इनका तो ये तो चलते रहते हैं, गतिशील हैं, ये ये कभी नहीं रुकते, नौ के नौ ग्रह चलते ही रहते हैं हमेशा, एक राशि से दूसरी राशि में, एक नक्षत्र से दूसरे नक्षत्र में, एक भाव से दूसरे भाव में, कुंडली के मतलब गोचर में, ट्रांजिट में, तो ये चलते रहते हैं। लेकिन क्या होता है कि क्योंकि नौ ग्रह हैं, एक या दो ग्रह तो हैं नहीं। बहुत लोग कहते हैं कि साहब हमारे जीवन में तो कष्ट ही कष्ट हैं, हम क्या करें, हम तो समझ नहीं पा रहे हैं, ये है वो है। देखिए, उसका सबसे बड़ा एक बहुत सिंपल सा कारण है, रीज़न है कि मैंने जैसा कहा कि नौ ग्रह हैं, एक ग्रह की या दो ग्रह की स्थिति अच्छी हो सकती है, लेकिन हो सकता है बाकी ग्रहों की स्थिति आपकी कुंडली में अच्छी ना हो या गोचर में अच्छी ना हो, तो कहीं ना कहीं फिर उनके तो अशुभ परिणाम जरूर प्राप्त होंगे। तो ये स्थिति रहती है ग्रहों के कारण। और ये तो भाई इस विषय में तो किसी प्रकार का कोई इफ और बट है ही नहीं कि क्योंकि ये नौ के नौ ग्रहों के का पूरा प्रभाव हमारे जीवन पर रहता है और जो भी रिजल्ट्स हमको जीवन में प्राप्त होते हैं, अच्छे या बुरे, वो सब इन ग्रहों के द्वारा ही होते हैं, इसके अतिरिक्त और कुछ नहीं है। समझ में आ जाती है हमारे तो हमारे लिए थोड़ा आसानी है, अगर हम समझना चाहें और समझ में आ जाती है। नहीं समझना चाहते हैं तो फिर जैसी ज़िंदगी चल रही है चलने दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। परेशानियां हैं तो परेशानियां उठाते रहेंगे। बाकी तो हमारे ऋषि महर्षियों ने अगर कुछ ग्रहों की स्थिति खराब है कुछ, तो उसके उपाय भी बताए हैं। अब उपाय के लिए भी कुछ लोगों को ऐसा है कि उनको मैजिक चाहिए कि अगर आज उपाय कराए तो कल रिजल्ट चाहिए। ये तो संभव नहीं है भाई। रावण ने भी जब भगवान शंकर जी से वरदान प्राप्त किए तो कितने हजार वर्षों तक तपस्या की है उन्होंने। बारह हजार वर्षों से भी अधिक तपस्या करनी पड़ी थी रावण को। ऐसा तो नहीं है कि आज ही आप उपाय करें और कल ही आपको कोई जादू हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। उपाय करें, श्रद्धा भाव से करें, पूरे विश्वास के साथ करें, ये मान करके करें कि भाई हाँ, जो हम कर रहे हैं इसका हमको कुछ पॉजिटिव रिजल्ट जरूर मिलेगा।
और देखिए, ये तो हमारे शास्त्रों में भी लिखा है कि जब भी हम कहीं हमारा हम पूजा जो करते हैं वो हम अपने स्वार्थ से करते हैं, निस्वार्थ नहीं करते। भगवान ने साफ बोला है कि जो भक्त निस्वार्थ मेरी भक्ति करता है मैं उसी से प्रसन्न रहता हूँ, और जो स्वार्थ को लेकर के मेरे पास आता है, भगवान मुझे ये दे दीजिए, भगवान मुझे वो दे दीजिए, दुनिया की सुख सुविधाएं मांगता है, ये सब मांगता है, तो वो भक्त तो स्वार्थी भक्त है। तो इसीलिए ये चीज़ें थोड़ा सा समझनी पड़ेंगी, सभी को समझनी पड़ेंगी। तो साथियों, अब ज़्यादा समय ना लेते हुए सूर्यदेव की जो राशि परिवर्तन की चर्चा है इसको अब आगे बढ़ाते हैं और आपको बताना चाहेंगे प्रिय साथियों कि सूर्यदेव जो कि आत्मा के कारक माने गए हैं एवं जीवन में व्यक्ति के मान सम्मान, व्यक्ति को पदवी, उन्नति, उसकी ख्याति, पॉपुलैरिटी एवं ये पिता के भी प्रतीक हैं। इन सब चीज़ों के तो प्रतीक हैं, पिता के भी प्रतीक माने गए हैं तथा ब्रह्मांड की इनको आत्मा कहा गया है। स्वास्थ्य के कारक हैं। आपके अंदर, शरीर के अंदर जो एनर्जी होती है व्यक्ति के अंदर, वो सूर्य से मिलती है। चिकित्सा के कारक हैं, विज्ञान के कारक हैं, साइंस के कारक हैं, पराक्रम यानी कि जो परिश्रम होता है तथा जीवन में जो दृढ़ इच्छा शक्ति होती है उसके भी ये कारक हैं। अगर सूर्य आपके कमजोर हैं कुंडली में तो जितनी चीज़ों का मैंने नाम लिया है उन सभी से संबंधित आपको नकारात्मक परिणामों की जीवन में प्राप्ति होगी। तो प्रिय साथियों, अगर आपके भी कुंडली में सूर्य की स्थिति कमजोर है तो जो आज हम कुछ बताने बताएंगे उपाय, क्योंकि इस बार जो सूर्य हैं वो अपना जो राशि परिवर्तन कर रहे हैं, ये 17 अक्टूबर 2023 दिन मंगलवार को तृतीया तिथि की रात्रि एक बजकर अठारह मिनट पर ये अपना राशि परिवर्तन करेंगे और अपनी सम राशि कन्या से निकल करके अपनी नीच राशि तुला में प्रवेश करेंगे। नीच राशि में वर्ष में एक बार ये ऐसा समय आता है कि जब सूर्य अपनी नीच राशि तुला में जाते हैं, और ऐसे भी अनेकों लोग होंगे कि जिनकी कुंडली में सूर्य नीच की राशि में होंगे जब उनका जन्म हुआ है। तो आज हम अब गोचर में भी क्योंकि सूर्य नीच के होने जा रहे हैं 17 अक्टूबर से, और ये 16 नवंबर तक रहेंगे इसी तरह से नीच राशि में। तो इनका संबंध जो है, जब ये नीच राशि तुला में रहेंगे तो इनका संबंध इस राशि में अपने मित्र ग्रह मंगल के साथ भी रहेगा 16 नवंबर तक पूरे महीने, तथा 18 अक्टूबर से और 6 नवंबर तक अपने समग्रह बुध के साथ भी रहेंगे, और 17 अक्टूबर से और 30 अक्टूबर तक केतु के भी साथ रहेंगे। तो एक तरीके से कुछ समय के लिए चतुर्ग्रही भी योग बनेगा, लेकिन वो चतुर्ग्रही योग किस काम का कि जहां कुछ अच्छे और पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलने की संभावना बहुत ना के बराबर हो, तो प्रिय साथियों, ये तो हमने आपको बताया कि जो सूर्य देव हैं अपना राशि परिवर्तन 17 अक्टूबर को करेंगे और 16 नवंबर तक वो तुला राशि में ही रहेंगे। प्रवेश करने के बाद 17 अक्टूबर से लेके 16 नवंबर पूरा एक महीना हो गया। तो अब हम बताएंगे कि 12 जो अलग अलग लगन राशि के जातक हैं उन पर किस प्रकार के ये प्रभाव अपने दिखाएंगे। लेकिन जितनी बात अभी तक हमने आपसे की है, अब क्योंकि ये सच है कि तुला राशि में जाएंगे, वो इनकी नीच राशि भी है, और ये भी सच है कि तुला राशि में सूर्य कभी अच्छे परिणाम नहीं देते हैं। लेकिन आपको इन बातों से परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। हमेशा हम जब भी होता है ऐसी बात बोलते हैं। क्यों नहीं है? क्योंकि जो उपाय हम आपको देंगे आप उनको पूरी श्रद्धा, और हम यही कहते हैं कि श्रद्धा के साथ करें, पूरी शिद्दत के साथ करें। ये सोच करके ना करें कि आज मैं 10 दिन उपाय कर लेता हूँ या 15 दिन कर लेता हूँ तो 16वें दिन मुझे कोई मैजिक देखने को मिलेगा। देखिए, वो तो जो नकारात्मक रिजल्ट्स हैं वो तो उन ग्रहों ने देने ही है, लेकिन अगर हम उपाय करते हैं उनके तो उसमें कमी आ जाती है। तो साथियों, जैसा कि मैं अभी आपको बता रहा हूं कि सूर्य जो हैं 17 अक्टूबर से 16 नवंबर तक अपनी नीच राशि तुला में रहेंगे और ये वर्ष में एक बार आते ही हैं अपनी नीच राशि तुला में, क्योंकि वर्ष में ये पूरा एक चक्कर कंप्लीट करते हैं, पूरी साइकिल 12 राशियों में घूम जाते हैं एक वर्ष के अंदर। और ये भी है कि जब दीपावली का पर्व आ रहा होता है, दीपावली के पर्व पर सूर्य नीच राशि में ही होते हैं। तो यहाँ पर अब जो, क्योंकि सूर्य की जो स्थिति है वो नीच राशि में है, तो सूर्य जो मैंने बताया आपको अभी चर्चा के आरंभ में कि किन किन चीज़ों के कारक होते हैं, किन किन चीज़ों के देने वाले होते हैं, उन सब चीज़ों के नाम आपको मैंने दिए हैं। तो साथियों, अब मैं आरंभ करूंगा मेष लगन राशि से लेके और मीन लगन राशि तक के जातकों के विषय में बताएंगे कि आपको किस किस प्रकार के परिणामों की प्राप्ति सूर्य के नीच राशि में जाने के उपरांत होने की संभावना अधिक है। और मैंने ये भी आपसे कहा है कि जब मैं 12 लगन राशि के जातकों के विषय में बात कर चुकूंगा तो अंत में आपको हम सूर्य देव से संबंधित कुछ आसान सरल remedies, अचूक उपाय भी देंगे। अगर आप वो उन उपायों को करते हैं, निश्चित रूप से उसका आपको लाभ प्राप्त होगा। लेकिन ये सोच करके नहीं करना है कि हम आज उपाय कर रहे हैं, एक हफ्ता, 10 दिन, 15 दिन या 20 दिन या महीना करेंगे तो उसके हमको बहुत सुंदर परिणाम प्राप्त हो जाएंगे। आप पूरी श्रद्धा भाव से करें, परमात्मा में आस्था रख करके करें, स्वार्थ की भावना लेकर के ना करें।
कि भाई मुझे ये चीज़ चाहिए या वो चीज़ चाहिए। भगवान से डिमांड डिमांड किसी चीज़ की ना करें। भगवान की भक्ति करनी है, श्रद्धा से करनी है, उपाय के तौर पे। और उनके लिए तो ये उपाय और भी अधिक ज़्यादा बनते हैं करने, जिनकी कुंडली में सूर्य नीच के ही विराजमान है, तुला राशि में ही है, उनके लिए तो और अधिक बनता है ये। तो आइए चर्चा को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले बात करेंगे जिनका मेष लगन राशि के जो हमारे जातक हैं, जिनका एरीज असेंडेंट बनता है, तो आपके चार्ट में सूर्य जो है वो पंचम भाव के स्वामी होकर के सप्तम भाव यानी सेवेंथ हाउस में जाकर के बैठेंगे 17 अक्टूबर से 16 नवंबर तक। तो साथियों, आपको बताना चाहेंगे कि आप मेष लगन राशि के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए उनको पढ़ाई से रिलेटेड बहुत सावधानी से अपनी पढ़ाई पर ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी, अन्यथा पढ़ाई आपकी डिस्टर्ब हो सकती है या पढ़ाई से संबंधित जो रिजल्ट्स हैं वो भी प्रभावित हो सकते हैं बहुत ज़्यादा। और आप ये भी आपसे बताना चाहते हैं कि देखिए, जो रोजगार में है या व्यापार में है, इस समय अवधि के अंदर जहाँ तक हो सके कोई बड़े निर्णय अगर आप ना लें तो ज़्यादा बेहतर है। तीसरी बात ये कि आप मेष लगन राशि के जो जातक हैं, आपके जो वैवाहिक संबंध हैं उसमें भी तनाव की संभावना पूरी पूरी बन रही है, वैवाहिक सुखों में भी। और आपका जो कार्य क्षेत्र है, कार्य क्षेत्र में भी समस्याओं का सामना आपको करना पड़ेगा या कार्यों में आपके विघ्न पैदा होगा। दूसरी चीज़, अपने जो सीनियर्स हैं या जूनियर्स हैं या कलीग्स हैं, सबके साथ अपना व्यवहार अच्छा रखें, इरिटेट ना हो, अपनी वाणी पर भी आप नियंत्रण रखें। आगे बात करेंगे वृषभ लगन राशि के जो जातक हैं, जिनका टॉरस असेंडेंट है। आपके चार्ट में जो सूर्य हैं वो फोर्थ हाउस के लॉर्ड होकर के और सिक्स हाउस में आकर के बैठेंगे। तो साथियों, आपको बताना चाहते हैं कि जो वृषभ लगन राशि के जातक हैं, आपके जो विरोधी हैं, शत्रु पक्ष के लोग हैं, वो आप पर हावी होने की कोशिश करेंगे और आपका नुकसान भी कर सकते हैं। उनसे आपको बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। जो भी आपके विरोधी हैं, जो धुर विरोधी हैं वो भी, और जो विरोधी हैं वो भी, सभी विरोधियों से आपको सचेत और सावधान रहने की आवश्यकता है। और अगर आपका कोई लोन आदि के लिए आपने एप्लीकेशन दिया हुआ है तो वो कहीं रिजेक्ट भी हो सकती है। कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों में आपके अगेंस्ट वर्डिक्ट कोर्ट का जा सकता है, इसकी भी पूरी संभावना है। 17 अक्टूबर से लेकर 16 नवंबर के बीच, इस एक महीने। और सुख सुविधाओं में आपके कमी रहेगी। मातृपक्ष से यानी कि माता के साथ भी आपका कुछ वाद विवाद बन सकता है, आपके और उनके बीच में कुछ तनाव पैदा हो सकता है। ससुराल पक्ष के साथ भी कुछ थोड़ा बहुत आपकी संबंधों में मनमुटाव हो सकता है। और इसके अतिरिक्त देखिए, आपको वाहन भी बहुत सावधानी पूर्वक चलाना चाहिए इस समय अवधि में, 17 अक्टूबर से 16 नवंबर के बीच में। कोई एक्सीडेंट भी हो जाए तो बड़ी बात नहीं, तो बहुत सावधानी पूर्वक चलाएं वाहन, अपना ध्यान से सड़क पार करें, ध्यान से करें। आगे बात करेंगे जो मिथुन लगन राशि के जातक हैं, जिनका जेमिनी असेंडेंट है। आपके चार्ट में थर्ड हाउस के लॉर्ड हैं सूर्य और पंचम भाव में जाकर के बैठेंगे। तो मेरे प्रिय साथियों, देखिए यहाँ पर क्या है कि आपके जो, मैं माता पिता से बात कर रहा हूँ, मिथुन लगन, पहले मिथुन लगन राशि के जो जातक हैं, उनकी जो संतान है, उनकी ओर से कोई आपको एक तरीके से अगर हम कहें कि नकारात्मक परिणामों की प्राप्ति होने की संभावनाएं अधिक रहेंगी। ये भी कह सकते हैं कि आपकी जो संतान है वो कुछ गलत दिशा में ना चल ना आरंभ कर दे, गलत एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्वमेंट उनकी ना हो जाए, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। संतान के विषय में तो हमने ये बताया। दूसरा, जो स्टूडेंट्स रहेंगे मिथुन लगन राशि के, उनको भी, उनकी भी पढ़ाई से दिल हट सकता है या फिर एक तरीके से रिजल्ट्स उनके प्रभावित हो सकते हैं, जिसके कारण उनकी जो रेपू है वो बिगड़ सकती है अपनी क्लास में, अपने स्कूल में, अपने कॉलेज में या अपने इंस्टीट्यूट में। और जो भी मिथुन लगन राशि के जातक हैं, जो जॉब में हैं या व्यापार करते हैं, वो भी कोई ऐसा बड़ा डिसीजन ना लें, अन्यथा नुकसान उठाना पड़ सकता है। आगे बात करेंगे जो कर्क लगन राशि के जातक हैं उनके विषय में, जिनका कैंसर असेंडेंट है। आपके चार्ट में सूर्य जो है वो सेकंड हाउस के लॉर्ड होकर के फोर्थ हाउस में बैठेंगे। प्रिय साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि जो भी धन की सेविंग्स आपने की हैं अपने मनी की, वो प्रभावित हो सकती हैं। किसी ना कोई भी ऐसा कारण बन सकता है कि वो आपका धन आपको विड्रॉ करना पड़ जाए मनी कहीं से, या वो विड्रॉ करना पड़ जाए अनायास खर्चे जैसे आ जाते हैं अचानक ऑल ऑफ ए सडन, या फिर जो भी पैसा आप अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, इन्वेस्ट करना चाहते हैं धन, वो इस अवधि में ना करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इस अवधि में आपके द्वारा जो धन है इन्वेस्ट किया जाएगा अगर, तो उसके अच्छे परिणाम प्राप्त नहीं होंगे, उससे आपको हानि उठानी पड़ सकती है। परिजनों के साथ भी मतभेद और मनभेद बना रहेगा, परिजनों के साथ भी। इसके अतिरिक्त मातृपक्ष, ससुरा, ससुराल पक्ष से भी अनबन होने की पूरी पूरी संभावना है और कोई ना कोई आपका एक्सीडेंट हो सकता है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। 17 अक्टूबर से लेकर 16 नवंबर के बीच सुख सुविधाओं में भी कमी रहेगी। और इसके अलावा जो आपका कार्य क्षेत्र है, कार्य क्षेत्र में जरूर आपको कुछ अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति होने के संकेत जरूर मिल रहे हैं ग्रहों की ओर से। वहां से कुछ राहत आपको जरूर मिलेगी अपने कार्य क्षेत्र से। और आपका जो पराक्रम है उसमें भी कमी रहेगी। आगे बात करेंगे सिंह लगन राशि के जातकों के लिए, जो जिनका लियो असेंडेंट बनता है। तो देखिए, लियो यानी कि सिंह राशि, सिंह राशि के स्वामी स्वयं सूर्यदेव हैं, लगन के स्वामी हैं और ये थर्ड हाउस में जाकर के बैठेंगे। थर्ड हाउस में जाकर के बैठेंगे 17 अक्टूबर से 16 नवंबर तक। तो वहाँ जाएंगे तो आपके पराक्रम में कमी करेंगे, आपका एनर्जी लेवल डाउन रहेगा, आपका स्वभाव आलसी बनेगा, छोटे भाई बहनों से प्यार में और उनके सहयोग में कमी का एहसास आपको होगा। अगर छोटी दूरी की यात्राएं करेंगे तो उनसे नुकसान उठाना पड़ सकता है, लेकिन भाग्य कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में आपको कुछ लाभ जरूर दे देगा। भाग्य आपका जरूर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लेकर के सपोर्ट आपका जरूर करेगा। इतनी सारी निगेटिविटी के बावजूद, इतने सारे निगेटिव रिजल्ट्स होने के बावजूद सूर्यदेव के कारण। बात करेंगे कन्या लगन राशि के जातकों के विषय में, जिनका विर्गो असेंडेंट बनता है। तो आपके चार्ट में सूर्य जो है वो ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड होकर के और बैठेंगे सेकंड हाउस में जाके। साथियों, सेकंड हाउस में जाके बैठेंगे तो परिवार के साथ, परिवार के जो सदस्य हैं उनके साथ आपका एक तरीके से तालमेल नहीं बैठ पाएगा, या कहें कि उनके साथ आपकी कुछ कटु भाषा के कारण आपके उनके साथ मतभेद उभर सकते हैं, कोई ना कोई इशू बन जाएगा। ज़मीन जायदाद को लेकर के भी कुछ ना कुछ इशू बन सकता है परिवार के साथ। और जो धन आपने जोड़ा हुआ है वो भी कहीं ना कहीं आपका खर्च किसी ना कोई ना कोई ऐसा कारण बन सकता है जिसमें उसका धन का खर्चा हो जाए। और आपको ये भी कहना चाहेंगे कि अगर आप शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं तो अपना पैसा 17 अक्टूबर से 16 नवंबर के बीच में शेयर मार्केट में या कहीं पर भी इन्वेस्ट ना करें, अन्यथा हानि उठानी पड़ जाएगी आपको। हाँ, बुजुर्गों का जरूर आपको सहयोग और साथ और आशीर्वाद मिलने वाला है, लेकिन जो यात्राएं करेंगे, अगर लंबी दूरी की यात्राएं भी आपको करनी पड़ सकती हैं और वो यात्राएं भी आपके लिए काफ़ी खर्चीली साबित होंगी और उसका भी कोई ज़्यादा विशेष लाभ आपको मिल जाए इसकी संभावना बहुत ना के बराबर है। अब आगे बात करेंगे जिनका तुला राशि है, यानी कि जिनका लिब्रा असेंडेंट बनता है। आपके तुला राशि के जो जातक हैं, आपके चार्ट में सूर्य जो है वो लाभ के स्वामी होकर के और जाकर के लगन भाव में बैठेंगे अपने मित्र मंगल के साथ, समग्रह बुध के साथ और शत्रु ग्रह केतु के साथ। तो ग्रहण दोष भी बन जाता है। चार ग्रह तो हैं, लेकिन इनका कोई ऐसा नहीं है कि कोई बहुत अच्छा विशेष फायदा आपको मिलेगा। तो साथियों, सबसे पहली बात तो ये है कि सूर्य जब नीच राशि में आ जाएंगे यहाँ 17 अक्टूबर से लेकर 16 नवंबर तक, तो जो आपके आय के साधन हैं वो प्रभावित हो सकते हैं, आय में कमी हो सकती है, आय में रुकावट हो सकती है इनकम में। साथ ही आपके जो मित्र हैं उनसे भी आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी मामले में धोखा मिल सकता है या फरेब हो सकता है। अपने मित्रों पर यकीन ना करें उस समय अवधि में तो ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। और अपने जो बड़े भाई बहन हैं उनकी ओर से भी कोई ना कोई ऐसी बात हो सकती है कि जिससे आपका मन दुखी हो जाए। साथ ही आपके कॉन्फिडेंस में तो कमी होगी होगी, आत्मविश्वास में कमी होगी और मान सम्मान में भी कमी आपकी संभव है। हाँ, वैवाहिक सुखों में, वैवाहिक संबंधों में अगर हम कहें तो तनाव में कमी आएगी। वहाँ पर कुछ रिलेशनशिप आपकी बेटर होगी, कुछ आपसी तालमेल बढ़ेगा आपके जीवन साथी के साथ। लेकिन मानहानि यानी कि मान सम्मान में कमी के भी संकेत ग्रहों की ओर से हैं, तो इसका आपको ध्यान रखना होगा। आगे बात करेंगे वृश्चिक लगन राशि के जो जातक हैं जिनका स्कॉर्पियो असेंडेंट है, तो आपके चार्ट में सूर्य जो है दशम भाव के स्वामी हैं, टेंथ हाउस के, और वो द्वादश भाव में जाकर के बैठेंगे अपने मित्र मंगल के साथ। तो ये मंगल भी जो है लग्नेश है, बुध भी होंगे वहाँ पर। तो प्रिय साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि इनकम की स्थिति भी डाउन रहेगी या उसमें रुकावट रहेगी या बाधाएं रहेंगी आ, आपकी इनकम को लेकर के, जो आय होती है आपकी उसमें भी रुकावट, रुका अगर धन आ भी गया तो खर्च की अधिकता। और इसके बाद देखिए आपका, क्योंकि दशम भाव के लॉर्ड हैं आपके चार्ट में वृश्चिक लगन राशि के जातकों के सूर्य, आपका किसी ऐसी जगह पर ट्रांसफर हो सकता है जो आपकी मनपसंद जगह ना हो, आपको कहीं दूर जाना पड़ सकता है। और ऐसे मौके पर कहीं से भी अगर आपको कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है तो वो अपॉर्चुनिटी देखने में कुछ और होगी, हकीकत में कुछ और होगी। तो हम आपको यही सुझाव देंगे कि 17 अक्टूबर से 16 नवंबर के बीच में अगर कहीं से भी कैसी भी प्रकार की कोई अपॉर्चुनिटी आपके लिए आती है करियर से रिलेटेड, प्रोफेशन से रिलेटेड, तो जहाँ तक हो सके उसको एक्सेप्ट ना करें, एंटरटेन ना करें, क्योंकि इसके पीछे कुछ और ही चीज़ें होंगी जो आपको बाद में नुकसान दे सकती हैं। और अगर आप जहाँ पर काम कर रहे हैं करंटली वहाँ पर भी आपके लिए समस्याएं बनेंगी, तो वहाँ से घबरा करके कुछ और जगह आप कुछ सर्च करें और वहाँ से कोई अच्छी ये देख करके कि भाई ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो मैं कर रहा हूँ उसके कंपैरेटिवली, वो सिर्फ आपकी आंखों का एक तरीके से भ्रम होगा और मन का भ्रम होगा। तो जहाँ पर हैं वहीं रहें और चीज़ों को फेस करें। हालात ज़रूर आपके थोड़ा विपरीत रहेंगे, परिस्थितियाँ विपरीत रहेंगी, लेकिन उनका डटकर सामना करना है और अपनी वाणी पर भी संयम रखना है और अपने व्यवहार को भी अच्छा रखना है। ये कुछ समय का है चक्र, ज़्यादा नहीं है, 16 नवंबर तक है, निकल जाएगा पीरियड। तो आपको बहुत ही धैर्य से काम लेना है।
परेशानियां कम नहीं है, परेशानियां खूब अच्छी खासी रहेंगी, लेकिन आप घबराएं ना। अंत में हम उपाय जो दे रहे हैं उनको जरूर करें, निश्चित रूप से आपको उसका लाभ मिलेगा। और कुछ ऐसी भी यात्राएं करनी पड़ सकती हैं, मन मतलब अनचाहे तरीके से, ज़बरदस्ती, जहाँ पर आपके धन का भी खर्च होगा, उसका कोई लाभ भी प्राप्त नहीं होगा। आगे बात करेंगे धनु लगन राशि के जो जातक हैं, जिनका सेजिटेरियस असेंडेंट बनता है। आपके चार्ट में जो सूर्य हैं वो भाग्य भाव के स्वामी हैं, नवम भाव के, नाइन्थ हाउस के, और वो इनकम के घर में जाकर के बैठेंगे तो भाग्य में भी अवरोध रहेगा जब तक सूर्य नीच राशि में रहेंगे, इनकम में भी रुकावटें या कमी रहेगी। साथ ही आपके जो मित्र हैं उन पर भी आपको विश्वास नहीं करना चाहिए इस समय अवधि में। अपने मन की बात उनके साथ साझा ना करें जहाँ तक हो सके, और अपने बड़े भाई बहनों के भी सहयोग में आपको कमी का एहसास होगा। और <clears throat> इसी के साथ साथ जो हायर एजुकेशन ले रहे हैं स्टूडेंट, उनके लिए भी समस्याएं बहुत अधिक रहेंगी अपनी पढ़ाई को लेकर के। और धार्मिक यात्राओं पर अगर कहीं जाना चाहते थे तो उसमें भी समस्याएं अधिक रहेंगी। अगर चले गए, निकल गए, तो उसमें कठिनाइयों का सामना अधिक करना पड़ेगा। हाँ, इतना ज़रूर है कि जो छात्र हैं धनु लगन राशि के, उनके लिए कुछ परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी। उनकी पढ़ाई, उनकी स्टडी को लेकर के रिजल्ट्स भी उनके पहले से कुछ बेटर आने की संभावना बनेगी, और संतान को भी। आगे बात करेंगे मकर लगन राशि के जो जातक हैं, यानी कि जिनका कैप्रिकॉर्न असेंडेंट बनता है, उनके विषय में। तो पहली बात तो आप मकर लगन राशि के जो जातक हैं, आप जो मकर राशि के हमारे मित्र हैं, आपके ऊपर शनि की साढ़े साती का प्रभाव तो है ही है, साथ ही सूर्य भी नीच राशि में आ गए 17 अक्टूबर से 16 नवंबर तक, और ये आपके करियर हाउस में है, दशम भाव में रहेंगे। तो साथियों, जब ये दशम भाव में रहेंगे तो आपको अपने कार्य क्षेत्र में बहुत ही संभल कर कार्य करने की आवश्यकता है। दूसरों पर भरोसा ना करें, अपने कार्यों को दूसरों पर ना छोड़ें, ये सोच करके कि भाई चलो कोई अगर आपसे कहता है ये कार्य आपका मैं कर दूंगा, और आप उन पर ट्रस्ट करके उनके ऊपर छोड़ दें कार्य, बिल्कुल ना छोड़ें, खुद करें और एक एक चीज़ को कई कई बार चेक करके करें, क्योंकि यहाँ पर गलती होने की भी संभावना है और आपका जो रेपू है वो भी, रेपुटेशन जो बना हुआ है उसमें भी कहीं ना कहीं कमी के संकेत हैं। और यहाँ तक है कि अगर पहले से कोई प्रमोशन की बात हो रही थी तो प्रमोशन की तो बात छोड़ दीजिए, जो जॉब कर रहे हैं वो भी वहाँ पर भी अगर सर्वाइवल होता है तो भी बहुत बड़ी बात है। हमारे जो मकर राशि के जातक हैं, ये चीज़ वो महसूस करेंगे, अनुभव करेंगे कि कई बार तो उनके जॉब पर भी आ करके बन सकती है बात, या व्यापार में है तो व्यापार में भी उनको ऐसा लगेगा कि भाई बहुत बड़ा घाटा होने जा रहा है या कोई डील ब्रेक हो रही है।
तो ये कार्य क्षेत्र से संबंधित जो है आपको परिणाम जो है वो प्रतिकूल सूर्यदेव देने के लिए आ रहे हैं 17 अक्टूबर से लेकर 16 नवंबर तक। लेकिन आपको घबराना नहीं, परेशान नहीं होना। शनि की साढ़े साती के उपाय आप करते रहिए और आज हम सूर्य के भी उपाय आपको देंगे, वो भी आप करें, पूरे महीने करें। आगे बात करेंगे कुंभ लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनके विषय में बात करेंगे और बताना चाहेंगे कि आप जिनका एक्वेरियस असेंडेंट है, आपके चार्ट में सूर्य जो है वो सेवेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के और नवम भाव में जाकर के बैठेंगे। तो भाई ये दो चीज़ों को प्रभावित तो बहुत करेंगे ही करेंगे। एक तो पहली बात तो आप कुंभ राशि के जो जातक हैं शनि की साढ़े साती से तो प्रभावित हैं, तो शनि के उपाय तो आप जरूर करते रहिए साढ़े साती के। तो एक तो पहले से ही जीवन में, आपके वैवाहिक जीवन में थोड़ी सी खटपट चल रही है, वैवाहिक संबंध जो है वो सही दिशा में नहीं चल रहे हैं, ऊपर से अब और हो जाएगा ये तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा। तो ज़रा थोड़ा संयम से काम लें, बहुत पेशेंस रखना है आपको और एग्रेसिव नहीं रहना, वाणी पर भी नियंत्रण रखना है। तो वैवाहिक संबंधों में कहीं ना कहीं जो है कमी है। दूसरी बात, भाग्य में भी कमी रहेगी। भाग्य का जहाँ जहाँ भी जो भी आप काम करेंगे रुकावटों का सामना करना पड़ेगा। कोई कार्य करना है तो उसमें डिले होगा या फिर उसकी शुरुआत ही नहीं हो पाएगी, उसको पेंडिंग छोड़ना पड़ जाएगा। ये सब चीज़ें जितनी भी होती हैं भाग्य से होती हैं। लेकिन हाँ, छोटी दूरी की यात्राएं अगर करेंगे तो उससे आपको कुछ लाभ प्राप्त हो सकता है। छोटे भाई बहनों की ओर से भी सपोर्ट मिलेगा, प्यार मिलेगा, ये चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन भाग्य का साथ जब तक सूर्य है नीच राशि में, उनसे उम्मीद करना कि भाग्य हमारा साथ देगा बेमानी होगी। और धार्मिक यात्राओं पर अगर कभी कहीं जाना चाहते हैं तो अभी फ़िलहाल ना जाएं, नहीं तो उसमें भी कठिनाइयों का सामना आपको करना पड़ सकता है। अंत में बात करेंगे मीन लगन राशि के जो जातक हैं, जिनका पाइसेस असेंडेंट बनता है। आपके चार्ट में सूर्य जो है वो छठे भाव के लॉर्ड होकर के और एट्थ हाउस में जाकर के बैठेंगे। प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे आपको कि रोगों की समस्या आपके लिए बन सकती है, स्वास्थ्य की समस्या बन सकती है आपके लिए, स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं पैदा होंगी। घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं उनका सहयोग, उनका प्यार, उनके आशीर्वाद में भी कमी का एहसास आप करेंगे। विरोधियों का भी सामना आपको करना पड़ेगा, विरोधी भी आपके सर पर खड़े रहेंगे तत्पर कि भाई किस तरीके से आपको नुकसान पहुंचाया जाए, किस तरीके से आपकी लेग पुलिंग की जाए। और अगर कोई कर्ज आदि के लिए आपने अप्लाई किया हुआ है तो वहाँ भी बनती हुई बात बिगड़ सकती है, या फिर कोर्ट कचहरी में कोई आपका कोई केस मुकदमा चल रहा है तो वहाँ पर भी रिजल्ट्स जो है आपके प्रतिकूल जाने की संभावना बन रही है।
तो प्रिय साथियों, ना ननिहाल पक्ष से भी संबंधों में थोड़ा तनाव देखने में आ सकता है, मामा मामी की तरफ से। लेकिन हाँ, एक बात जरूर है कि परिजन जो हैं बाकी, उनके साथ थोड़ा सा संबंधों में सुधार जरूर होगा कहीं ना कहीं इतनी परेशानियों के बीच। और धन की स्थिति जो है वो बहुत ज़्यादा बेटर तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन हाँ ठीक ठीक रहेगी, सामान्य तौर पे चलती रहेगी स्थिति। तो प्रिय साथियों, एक बात का और ध्यान आपको रखना होगा कि अगर कोई आपको प्रॉपर्टी वगैरह अपने बुजुर्गों से लेनी है तो उसके लिए कोई ज़्यादा कुछ वो ना करें, प्रतिरोध ना करें, उनका उनका कोई अपोज ना करें या कुछ इस तरीके की एक्टिविटी ना करें कि जिससे वो चिढ़ जाएं, अन्यथा आपके हाथ से प्रॉपर्टी भी जा सकती है। अपनी तरफ से कोई ऐसा काम ना करें, शांत रहें, पेशेंटली चीज़ों को हैंडल करें बहुत धैर्य के साथ। तो ये था आप सभी बारह लगन राशि के जातकों के विषय में। सूर्य जब अपनी नीच राशि तुला में जाएंगे, उनके जाने के उपरांत मिलने वाले जो परिणाम हैं या रिजल्ट्स हैं, उनकी चर्चा भी हमने की है बारह लगन राशि के जातकों के लिए। अब हम आपको देने जा रहे हैं साथियों वो उपाय जो आपने सूर्य के लिए करने हैं। सबसे पहला उपाय आपने करना है कि प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर सूर्य देव को जल देना है। तांबे के कलश में एक चुटकी उसमें कुमकुम या रोली मिला करके और एक लाल फूल उसमें डाल करके आपने सूर्य को अर्घ्य देना है और सूर्य देव के मंत्र का भी जप करना है। ओम घृणी सूर्याय नमः, ये है मंत्र। ओम ह्राम ह्रीम ह्रौम से सूर्याय नमः, ये भी मंत्र है। दूसरा, नित्य प्रतिदिन चाहे दस ही मिनट के लिए समय निकालें, पूजा घर में स्नान आदि से निवृत्त करके जल दे करके सूर्यदेव को अर्घ्य दे के नित्य प्रतिदिन आप उनको नमस्कार करें सूर्यदेव को उठ करके। और घर में अगर आपके पिता हैं या कोई बुजुर्ग हैं तो उन उठते के साथ ही प्रातःकाल उनके पांव छू करके उनका आशीर्वाद लेना ना भूलें। अगर आप ये करेंगे तो सूर्य जो है शांत होते हैं। सूर्य को आप प्रसन्न कर रहे हैं अगर ऐसा करेंगे। किसी भी घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं, अगर आप नित्य प्रतिदिन उनके पांव छूते हैं। और तीसरा मैंने कहा कि स्नान आदि से निवृत्त होकर जल अर्पित करके सूर्य देव को उसके बाद आदित्य हृदय स्तोत्रम का पाठ चाहे दस ही मिनट के लिए करें, जरूर करें। और इसके अतिरिक्त आप गुड़ का दान कर सकते हैं, तांबे का दान कर सकते हैं, ये आप काम करें। गेहूं का दान आप करें, गेहूं हो गया, गुड़ हो गया, तांबा हो गया, किसी भी धार्मिक स्थल में जाके या किसी भी गरीब व्यक्ति को आप ये दें। और अगर बहुत अच्छा रहेगा, अगर कोई बुजुर्ग व्यक्ति हैं, चाहे घर में ना हो, आपके आपके पिता समान, आपके दादा समान भी कोई बुजुर्ग हैं, उनकी सेवा करें, उन उनको भोजन कराएं। जिनको अगर सेवा की आवश्यकता है तो ज़रूर निश्चित रूप से सूर्य के जो चाहे बेशक नीच राशि में उनके बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति आपको हो जाएगी। बहुत हल्के हल्के आसान से उपाय हैं, बस ये कीजिए और सब चीज़ें बहुत अच्छी रहेंगी। छोटे छोटे उपाय करने की आवश्यकता है। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ नियमित रूप से करें। सूर्य चालीसा का पाठ कर सकते हैं, सूर्यदेव की आरती करें। मंत्रों का तो हमने आपको बता ही दिया। तो मेरे प्रिय साथियों, ये थी चर्चा उपायों के साथ सूर्यदेव के राशि परिवर्तन को लेकर के, और ये चर्चा हम आशा करते हैं आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में इस वीडियो को अगर आप शेयर करेंगे तो दूसरे लोग भी इस जानकारी का अच्छा लाभ ले पाएंगे। और यदि आप चाहते हैं आने वाले दिनों में जो भी वीडियोज़ है एस्ट्रोलॉजी को लेकर के हमारे बनेंगे उन सभी की नोटिफिकेशन और वे सारे वीडियो सीधे आप तक पहुंच पाएँ, तो उसके लिए फिर आप बेल आइकन ज़रूर दबाएं। इसी के साथ अब हम अपने कार्यक्रम को यहाँ समाप्त करना चाहेंगे और अपनी वाणी को भी विराम देना चाहेंगे और अपने आप सभी मित्रगणों से भी लेना चाहेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।